Hello friends, welcome to Chawla Mantra YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ लॉजिकल रीजनिंग के मोस्ट इंपॉर्टेंट ट्वेंटी क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स, आपको ट्वेंटी क्वेश्चन में से कम से कम फ्रेंड्स आपको पंद्रह क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल सही देना है, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। जो चैनल पे नए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक कर दे।
तो फ्रेंड्स, अब आपको Hpu B. Ed entrance तैयारी करने के लिए काफ़ी ज़्यादा समय मिल गया है। तो फ्रेंड्स, जिन्होंने वो pdf download नहीं की है, जिसमें मैंने काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और प्रीवियस आठ साल के question paper दिए हैं, तो पूरा बताने वाली हूँ आपको। तो पूरा देखना कि कैसे आपको डाउनलोड करनी है pdf वो, ठीक है।
जिसमें फ्रेंड्स आपको आठ साल के previous question paper और एचपी जीके के most important question, India GK के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, फिर आपके टीचिंग एप्टीट्यूड के क्वेश्चन, कमीशन कमेटी के क्वेश्चन, इंग्लिश ग्रामर के क्वेश्चन और जो आपकी आठ साल के previous question paper रहेंगे विद answer key के साथ आपके लिए मैंने जो pdf प्रोवाइड करवाई थी उसमें कुछ कमेंट आए थे, तो वो आपके साथ मैं शेयर करने वाली हूँ। तो जिसको pdf चाहिए तो फ्रेंड्स आपको क्या करना है, आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, तो वहाँ से जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो कमेंट आया है, thank you ma'am, it was wonderful pdf, you are great ma'am. तो यहाँ पे थैंक यू, ये अयांश का कमेंट है, thank you so much ma'am. मैं सोच रहा था कि मुझे previous question paper मिल जाए, पर आपने previous question paper के साथ बहुत अच्छी study मटीरियल प्रोवाइड करवाया है। मैं बहुत सेटिस्फाइड हूँ इस pdf से, वेरी हार्ड वर्किंग मैम। और मैम हो सके तो आप मेरे कमेंट को पिक करके वीडियो में मेरा नाम जरूर लेना मैम, दिल से धन्यवाद। आपका भी धन्यवाद अयांश। तो यहाँ पे जो भी कमेंट आया, thank you so much ma'am, मेरी बहुत हेल्प हुई, thank you so much ma'am, pdf बहुत अच्छी है मैम, pdf बहुत ज़बरदस्त है, lots of thanks to you ma'am, you are literally made is very simple. तो यहाँ पे आप कमेंट देख सकते हैं कितने ज़्यादा कमेंट आए हैं। तो इस pdf को लेके, तो जिसको भी चाहिए तो आपको क्या करना है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, तो वहाँ से जाके आपको डाउनलोड कर लेनी है, ठीक है फ्रेंड।
और सबसे पहले फ्रेंड, जब भी आप टेस्ट में बैठेंगे तो आपको क्वेश्चन पूरा पढ़ना है, आधा अधूरा क्वेश्चन नहीं पढ़ना है। यहाँ तक आप क्वेश्चन पूरा पढ़ेंगे और यहाँ का जो लास्ट का दो तीन शब्द होते हैं उनको नहीं पढ़ते हैं, तो यहीं पे क्वेश्चन कई बार आके गलत हो जाता है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। निम्नलिखित जानकारी का ध्यानपूर्वक अध्ययन कर नीचे दिए गए प्रश्नों को उत्तर दीजिए। तो यहाँ पे बताया P Q R S T U V और डब्ल्यू केंद्र मुख होकर एक वृत्त के इर्द गिर्द बैठे हैं। टी पी के बाएं दूसरा और वी के दाएं तीसरा है, एस डब्ल्यू के दाएं दूसरा है जो टी के तुरंत दाएं है, क्यू और यू के दाएं तीसरा है, क्यू यू के दाएं तीसरा है। तो इसकी ट्रिक मैंने बड़ी अच्छी पहले एक वीडियो बना के अपलोड की है, कुछ इस तरह से ट्रिक है वो, तो जिसने वो नहीं देखी है तो इस वीडियो के बाद, बाद जाके वहाँ पे जरूर वही वाली ट्रिक देख लें, ठीक है। इसके ऊपर कई बार फ्रेंड्स चार या पांच क्वेश्चन इकट्ठे आ जाते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, टी के तुरंत बाएं कौन बैठा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए क्यू। नेक्स्ट है, पी के दाएं दूसरा कौन बैठा है? A option S, B option V, C option U, D option Q. तो इसका सही आंसर हो जाएगा option C Q. Next question है, आर के बाएं को चौथा कौन बैठा है?
ए ऑप्शन अवी, B option U, C option S, D option इनमें से कोई। तो इसका सही आंसर ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मछली जैसे जल से संबंधित है वैसे ही चिड़िया किससे संबंधित है? ए ऑप्शन आकाश, बी ऑप्शन वायु, सी ऑप्शन जल, डी ऑप्शन भोजन। तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा आकाश। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित शब्दों में से विश्व शब्द चुनिए। ए ऑप्शन पत्थर, B option speed post, C option money order, D option SMS. तो इसका सही आंसर हो जाएगा option D SMS. Next है, निम्नलिखित शब्दों में से विषम शब्द चुनिए। ए ऑप्शन है नाक, बी ऑप्शन ओंठ, सी ऑप्शन गला, डी ऑप्शन आंखें। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी गला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए बी सी डी और ई पांच नदियां ए बी से छोटी है मगर ई से लंबी है, सी सबसे लंबी है, डी बी से बहुत छोटी है और ए से कुछ लंबी है, तो सबसे छोटी नदी कौन सी हुई? तो इसका सही आंसर ऑप्शन, तो इसका option A, B option B, C option D और डी ऑप्शन ई। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी ई। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि किसी वर्ष पाँच फरवरी को शुक्रवार तो उसी वर्ष दस अगस्त को कौन सा दिन होगा? ए ऑप्शन शुक्रवार, बी ऑप्शन शनि या रविवार, सी ऑप्शन सोमवार, डी ऑप्शन बुध या मंगल। तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा बुध या मंगलवार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि पुस्तक को घड़ी कहें, घड़ी को बैग, बैग को शब्दकोश और शब्दकोश को खिड़की कहें तो पुस्तकें ले जाने के लिए किसे प्रयुक्त करेंगे? तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा शब्दकोश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घड़ी की दोनों सुइयां एक दिन में अधिकतम कितनी बार अतिव्यापन करेंगी? ए ऑप्शन सात बार, बी ऑप्शन तैंतीस बार, सी ऑप्शन नौ बार, डी ऑप्शन बाईस बार। तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा बाईस बार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा वह अक्षर है जो बाएं से बारहवें अक्षर के बाद और दाएं से तेरहवें अक्षर से पहले आता है? ए ऑप्शन है M, B option L, C option O, D option P. तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा पी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सी माता है ए और बी की, यदि डी पति है बी का तो सी कौन है डी का? ए ऑप्शन है सास, बी ऑप्शन मौसी, सी ऑप्शन भतीजी, डी ऑप्शन मामी। तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा सास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक लड़की की ओर इशारा करते हुए रवि ने कहा यह मेरे पिता के एकमात्र संतान की पुत्री है। रवि की पत्नी उस लड़की से किस प्रकार संबंधित है? ए ऑप्शन बहन, बी ऑप्शन माँ, सी ऑप्शन दादी, डी ऑप्शन चाची। तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा माँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि जी ई सी ए का अर्थ आठ छः चार दो है तो H F D B D का अर्थ क्या होगा? इसका ऑप्शन ए है नौ हज़ार पाँच सौ अठासठ, बी ऑप्शन नौ हज़ार आठ सौ सतानवे, सी ऑप्शन नौ हज़ार सात सौ पैंतीस और डी ऑप्शन सतवंजा हज़ार छः सौ इक्कीस। तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा नौ हज़ार सात सौ पैंतीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए और बी बहनें हैं, आर और एस भाई हैं, ए की बेटी आर की बहन है, बी का एस से क्या संबंध है? ए ऑप्शन भतीजी, B option aunty, C option चाची, डी ऑप्शन में से कोई नहीं। तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा आंटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेरे भाई के दादा के अकेले पुत्र के अकेले बेटे से मेरा क्या रिश्ता है? ए ऑप्शन चाची, बी ऑप्शन माँ, सी ऑप्शन बहन, डी ऑप्शन मामी। तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा बहन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि अरुण उत्तर की ओर अभिमुख होकर सिर के बल खड़ा होता है तो उसका बायां हाथ किस दिशा की ओर है? ए ऑप्शन पश्चिमी, बी ऑप्शन पूर्व, सी ऑप्शन दक्षिणी उत्तर और डी ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा पूर्व। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक पंक्ति में लोकेश बाएं से उनमें स्थान पर है और दाएं से कतवें स्थान पर है, पंक्ति में कुल कितने व्यक्ति हैं? तो ए ऑप्शन है चालीस, बी ऑप्शन पचास, सी ऑप्शन उनचास, डी ऑप्शन अड़तालीस। तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा उनचास। तो फ्रेंड्स हमेशा ऐसा क्वेश्चन आए तो आपको क्या करना है, जैसे ये उन्नीस आपने पूरे ले लिए तो पूरे पूरे नहीं लेने, एक आपको माइनस कर देना है। माइनस आप इसमें उन्नीस में अठारह भी कर सकते हैं और इकतीस पूरा, एक आपको पूरा रहने देना है, किसी एक में से एक माइनस कर देना है, या उन्नीस का अठारह बना दो या इकतीस का तीस बना दो, उन उसमें से माइनस कर देना, जो बचेगा वही आपका आंसर होगा। ठीक है, ऐसा कोई क्वेश्चन आएगा तो आपके ऐसा ही आंसर देना है। कई बार आता है कि क्लास में इतने विद्यार्थी हैं और मोहन का नीचे से स्थान इतना है और ऊपर से इतना है, तो कुल कितने बच्चे क्लास में हैं, तो वहाँ पे भी यही मेथड यूज होगा। वो नेक्स्ट क्वेश्चन है, बछड़ा गाय तो पिल्ला किसका होगा? बछड़ा होता है गाय का तो पिल्ला किसका होगा? ए ऑप्शन कुत्ता का, बी ऑप्शन घोड़ा का, सी डी सी ऑप्शन गधा और डी ऑप्शन कुतिया। तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा कुतिया का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि किसी महीने का तीसरा दिन सोमवार है तो उस महीने का के इक्कीसवें दिन से पहले कौन सा चौथा दिन होगा? ए ऑप्शन सोमवार, बी ऑप्शन मंगलवार, सी ऑप्शन रविवार, डी ऑप्शन बुधवार। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सोमवार। तो इस वीडियो में फ्रेंड्स हमने की है twenty question reason logical reasoning के। और फ्रेंड्स अगर आपको इनकी ट्रिक चाहिए होगी तो आप मुझे कमेंट करना, मैं ट्रिक ला दूंगी, ठीक है, जितना भी हो जाएगा बीस दिन में, ठीक है। तो जैसे वीडियो के स्टार्टिंग में बताया, जिनको question paper चाहिए तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, question paper download कर लेने हैं। और फ्रेंड्स वो आपको पूरे पढ़ लेने हैं। और question paper तो फ्रेंड्स आपको हर किसी नहीं छोड़ना है, कोई भी क्वेश्चन नहीं छोड़ना है, चाहे टीचिंग एप्टीट्यूड का हो, चाहे कमीशन का हो, या एच पी जी के का हो, या हिंदी ग्रामर या इंग्लिश ग्रामर या जो भी हो, ठीक है। तो आपको कुछ नहीं छोड़ना है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, जिसको चाहिए वो डिस्क्रिप्शन में जाके download कर सकता है। वहाँ पर मैंने पूरा बताया कैसे आपको pdf मिलेगी, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो करते हैं यहीं पे खत्म, जल्दी मिलेंगे नई और नेक्स्ट वीडियो के साथ, इसी वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।